हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने बनाए हैं Baghare murmura या वघारेला ममरा। तो मुरमुरे जो होते हैं तो ये देखिए मुरमुरे को मैंने गेहूं के आट चलनी से छान लिया था, क्योंकि इसके अंदर भी थोड़ी मिट्टी विट्टी होती है, भुना होता है तो रेती वेती, तो इसको छान लेना ज़रूरी है। और इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्च, करी पत्ता और ये हाफ टी स्पून राई और ये हाफ टी स्पून है हींग और नमक स्वादानुसार डालेंगे। और ये अपने कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है और ये जैसे ही तेल गर्म होता है सबसे पहले डालेंगे राई। और तेल मैंने अपने 250 ग्राम ममरे के लिए लगभग दो टेबलस्पून तेल लिया था। और ये गया अपना करी पत्ता और हरी मिर्च। और अब अपने आँच स्लो करके ये करी पत्ता और हरी मिर्च का जो जितना भी मॉइस्चर है तो वो पूरा अपने उड़ा देंगे, अच्छे से मतलब फ्राई कर लेंगे कि इसके अंदर बिल्कुल ही पानी नहीं रहना चाहिए। तो इसको स्लो आँच करके एक डेढ़ मिनट होने दिया है और ये इसके अंदर से टोटली अपने पानी उड़ गया। उसके बाद अपने अब डाल देंगे हींग और उसके बाद तुरंत डाल देंगे ये ममरा। और इसके बाद अपने पहले तो एक बार इसको मिक्स कर लेते हैं ताकि नीचे चिपके नहीं। और इसके बाद अपने डाल देंगे ये देखिए थोड़े और ममरे थे वो भी डाल दिए हैं। और इसके अंदर अब डालेंगे स्वादानुसार नमक। तो ये गया अपना नमक। और अब अपने आँच को मध्यम करके एक आध मिनट मध्यम आँच पे लगातार चलाएंगे, नहीं तो नीचे मसाला जल जाएगा। तो ये देखिए, और इस तरह से दो कड़छी से मिक्स करें ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और नीचे पकड़े भी नहीं और ये अपने मुरमुरे पूरे हर जगह से इसको हीट मिलती रहे। तो अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और आंच को स्लो करके तीन चार मिनट और भूनेंगे बिल्कुल स्लो आंच पे, ताकि एकदम बढ़िया से क्रिस्प करारे ममरे हो जाए। और ये ममरे को टोटल ठंडा होने के बाद ये देखिए इस तरह से, तो टोटल ठंडा होने के बाद अपने एयर टाइट डब्बे में भर लेंगे। दस पंद्रह दिन इसको आप खा सकते हैं, बिल्कुल ही सीलन नहीं आएगी अगर बारिश नहीं है तो। और इसके साथ आप अपने बारीक वाली सेव, तो सेव ममरा खा सकते हैं, भेल बना के खा सकते हैं और एज it is ऐसे भी खा सकते हैं। इसके अंदर पापड़ का भुक्का डाल के भी थोड़ा सा चवाना जैसा सेव और ये सब मिक्स करके भी खा सकते हैं। तो ये देखिए एकदम बढ़िया से क्रिस्प करारे ममरे भून के हो गए हैं रेडी। और अब अपने मैं इसको टोटली ठंडा होने देती हूँ। तो ये देखिए यम्मी से ममरे, और इसके अंदर जो करी पत्ता और हरी मिर्च का टेस्ट होता है बहुत बढ़िया लगता है। और उसको अच्छे से अपने थोड़ा भून लेना ज़रूरी है ताकि ये इसका मॉइस्चर टोटल निकल जाए हरी मिर्च और करी पत्ता का। और अब अपने ममरे को टोटल ठंडा होने देंगे। और देखिए इसको मैंने सर्व किया है। आज मैंने बनाया है समोसा चाट, तो इसके अंदर मैंने ये मटर का रगड़ा डाल के समोसा और ये खजूर इमली की चटनी, हरी चटनी, दही चाट मसाला बारीक सेव और प्याज डाली है और इसी के साथ साथ मैं थोड़े ममरे भी डाल दूँगी। तो इस तरह से भी आप खा सकते हैं, बाकी चॉइसेस is yours. मेरे वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल समय से मिल जाए। Please like, share and subscribe my channel and follow my Facebook page and follow me on Instagram. Thank you.